स्वर्गवासी श्रीमती अलका हेमंत पाटिल इनके स्मृति प्रीत्यर्थ। अंध अपंगों को नई नई ऊंचाइयां प्राप्त करने के लिए प्रेरित करने वाली लेखमाला। Client service department, national association for the blind, India के ग्रामीण अपंग सशक्तिकरण कार्य के लिए समर्पित। जज्बा स्वयंपूर्णत्व का। Mandesh Jadhav. अपने देश में ग्रामीण इलाके में शिक्षा का स्तर बहुत नीचा होता है। ज्यादातर देहाती लोग या तो अशिक्षित होते हैं या अर्धशिक्षित। ऐसे समाज में अंधश्रद्धा पनपती ही रहती है। अगर किसी भी परिवार में किसी भी तरह की समस्या आ गई अथवा परिवार के सदस्य को बीमारी आ गई तो वे उसे दैवी समझते हैं या किसी देव-देवता का प्रकोप समझते हैं, नहीं तो आसपास के किसी पीड़ित द्वारा की गई जादूटोने की कार्रवाई का नतीजा मानते हैं। ज्यादातर यह सलाह ओझा ही देते रहते हैं। देहाती लोग ओझा ने सुझाया हुए मार्ग का अवलंबन करते हैं। इससे देहातियों का नुकसान ही होता है। बीमारी का कहीं इलाज न होने से मरीज को अपनी जान भी गंवानी पड़ती है। ऐसे ही स्थिति से ठाणे जिले के कल्याण तहसील के फेगांव नामक देहात में जन्मे और कुश्तियानी कारणों से अंशतः अंधत्व से ग्रस्त Mandesh Jadhav को गुजरना पड़ा। लेकिन उसके जीवन में काउंसलर का प्रवेश होते ही और सही मदद मिलते ही मंदेश के अंदर का जज्बा धधकने लगा। इस जज्बे से वह परावलंबी कुटुंब पूर्णतः स्वावलंबी होकर उसे उस देहात में सदानता का दर्जा प्राप्त हुआ और उस कुटुंब पर सुख, समृद्धि तथा संपन्नता का वरदान मिल गया। सन 2003 में ठाणे जिला कल्याण तहसील से दृष्टिबाधित व्यक्तियों की पुनर्वास कार्य को गतिशील बनाने के लिए काम कर रहा था। उस समय मुझे कल्याण, शाहपुर और भिवंडी इन तीनों तहसीलों के सीमा पर बसे मड नामक एक छोटे से गांव में एक अंध व्यक्ति रहने की सूचना मिली। जब मैं उस गांव पहुंचा तो उस युवा व्यक्ति के परिवार वाले अपने भाई को अधूदृष्टि होने के कारण बाहर भेजने के लिए तैयार नहीं थे। मैंने तरह तरह की समुपदेशन प्रक्रिया आजमा कर देखी पर सब नाकाम रहा। आखिरी में मुझे पता चला कि उस गांव के दो किलोमीटर अंतर के दूरी पर फेगांव नामक दूसरा छोटा गांव है। वहां उस अंध व्यक्ति की बहन और बहनोई रहते हैं। उनका प्रभाव गायकर कुटुंबियों पर अच्छा खासा है। उनके द्वारा आत्माराम को पुनर्वास प्रशिक्षा में दाखिल करवाने का काम जरूर हो सकता है। इस तारीके पर अमल करके मेरा कार्य सिद्ध हुआ। मुझे जब आत्माराम के बहनोई के घर दो बार जाना पड़ा तो मुझे पता चला कि फेगांव में ही Mandesh Jadhav नामक एक युवा शादीशुदा तरुण अधू दृष्टि से घर के चार दीवारें में अपना जीवन मुश्किल से गुजार रहा है।
मैं मंदेश के घर गया और मंदेश की दिलचस्प कहानी से रूबरू हुआ। छोटे से देहात में रहने वाला मंदेश अपनी स्कूली शिक्षा ले रहा था। मंदेश के पिता एक सदन किसान थे। मंदेश आठवीं कक्षा में पढ़ रहा था। तब अचानक ही उसकी दृष्टि धीरे धीरे कम होने लगी, जिससे उसका पढ़ाई करना नामुमकिन होने से छूट गया। दो तीन वर्ष तक इलाज की प्रक्रिया में निकल गए पर हाथ कुछ नहीं आया। आखिर में मंदेश के पिताजी ने आसपास के इलाके से सुवर्णा नामक युवती से मंदेश की शादी करवाई। मंदेश के परिवार में दो बच्चे भी आ गए। कुछ महीनों बाद मंदेश के पिताजी का देहांत हो गया और घर की बागडोर मंदेश के बड़े भाई के हाथ आ गई। अब उस संयुक्त परिवार में मंदेश सिर्फ घर के कोने में बैठकर ही अपना जीवनयापन करता रहा। उनके बड़े भाई के तीन पुत्र थे। मंदेश की माँ, पत्नी और भाभी घर का और खेती का काम संभालती रही। मंदेश के भाई के बड़े पुत्र को अचानक बुखार आने लगा। उस बुखार का इलाज तो देहाती स्तर पर चल रहा था। उस बीमारी में वह अपने आंखों की दृष्टि गंवा बैठा। फिर अल्पावधि में ही उसका निधन हो गया। ग्रामीण इलाके में अंधश्रद्धा ने उस कुटुंब पर अपना कब्जा बना लिया था और अर्धशिक्षित परिवार में वह काफी प्रभावशाली होता है। वे सब समझने लगे कि बेटे की मृत्यु के लिए मंदेश ही जिम्मेदार है। मंदेश के भाई भाभी ने मन में ठान लिया कि उनके बेटे के मृत्यु का कारण मंदेश ही है। तब मंदेश की ओर घृणा से देखा जाने लगा और उसके परिवार को अत्यंत कठिन परिस्थिति से गुजरना पड़ा। मंदेश तो कुछ भी करने के लिए नालायक ही समझा जाता था। उसकी पत्नी को घर के कामकाज और खेती में मजूरी में नौकरानी जैसा दर्जा प्राप्त हुआ। उससे नन्हे बच्चों की देखभाल पर भी असर पड़ने लगा। मंदेश की मां यह स्थिति संभालने की भरसक कोशिश करती थी, पर उन्हें भी घर चलाने के काम में दखल देने से रोका गया। मैं उस परिवार में जाकर उनका समुपदेशन करने लगा और करते करते अपरोक्ष रूप से यह भी समझाता रहा कि मंदेश अगर अंधत्व का प्रमाण पत्र लेकर प्रशिक्षण के बाद स्वावलंबी हो सकता है और उसे कानूनी तरीके से कुछ अधिकार और हक प्राप्त होते हैं। हमारी National Association for the Blind India यह संस्था भारत में दृष्टिबाधितों के अधिकारों को संरक्षण देने के लिए कार्यरत है। इस सलाह से सही फैसला लेने पर उसके बड़े भाई को बाध्य होना पड़ा।
मैंने उस परिवार को पूरी तरह आश्वस्त किया कि मैं अपनी संस्था द्वारा मंदेश के परिवार का आर्थिक पुनर्वास संस्था द्वारा देने में समर्थ हूँ। तब मंदेश के परिवार को रहने के लिए एक अलग से बनाया गया बड़ा सा कमरा स्वतंत्र रूप से रहने के लिए दिया गया। मंदेश की माँ भी वहीं पर रहने लगी। सबसे पहले मैंने मंदेश को संस्था की ओर से एक वजन यंत्र और सफेद छड़ी दी। उसे छड़ी लेकर चलना सीखा दिया। मैंने उसे समझाया कि उसके गांव से पाँच किलोमीटर दूरी पर गणेश जी का सुप्रसिद्ध देवस्थान है। वहां शनिवार, रविवार, मंगलवार, चतुर्थी और सार्वजनिक छुट्टियों के दिन बहुत भीड़ होती है। वहां जाकर रास्ते के किनारे बैठकर वजन यंत्र से व्यवसाय शुरू करो। पहले ही दिन मंदेश को एक सौ पचपन रुपये की कमाई मिली। उतने रुपए कभी उसने जिंदगी में अपने हाथ में या जेब में नहीं लिए थे। इससे उसकी लगन उस व्यवसाय से बढ़ने लगी और उसका परिवार तकरीबन तीन हजार से तीन हजार पाँच सौ तक मासिक कमाई से चलने लगा। वहां मंदेश जब व्यवसाय करता था तो श्रद्धालु और पर्यटकों ने पानी की फेंकी हुई खाली बोतलें जमा कर घर में ले आता था। मंदेश की बूढ़ी माँ वह बोतलें घर के सामने रखकर बेचने लगी। खेतीहर, मजदूर और गरीब तबके के लोग तथा स्कूली बच्चे खरीदते थे। बरसात का मौसम आने वाला था। मंदेश के अपने हिस्से की खेती जोत कर बीज होने लायक बनानी दी। वह करने के उपरांत मंदेश ने खेती में चावल और फलियां बो दिए। वह वर्ष अच्छा रहा और मंदेश के घर की धान की जरूरत पूरी हो गई। अब मंदेश का घर आमदनी कमाने की और आकर्षित हो गया था। उसने कल्याण तहसील के कृषि उद्योग केंद्र में अर्जी कर अपने खेत में कुआं बना लिया। कुएं के पानी पर मंदेश ने एस्टर और गेंदे के फूल लगाकर खेती करना शुरू किया। उससे भी मंदेश की आमदनी में मुनाफा हो गया। अगले वर्ष 2005 में जुलाई महीने के आखिरी हफ्ते में विध्वंसकारी बारिश हो गई, जिससे मंदेश की चावल और फलियां की खेती पूरी तरीके से उध्वस्त हो गई। उसके खेत के बीचों बीच पानी की धार बहने से मिट्टी का हिस्सा बह गया। कुएं में अच्छी खासी मिट्टी जमा हो गई। उस वक्त इंडिया ने उसे कुआं खोदने के लिए पाँच हजार रुपयों की मदद दी और घर के लिए जरूरी बर्तन तथा बच्चों के लिए स्कूली साहित्य देकर पढ़ाई के लिए आर्थिक मदद भी उपलब्ध कर दी। कुएं में जमी मिट्टी निकालने के बाद मंदेश ने फिर से एस्टर और गेंदे के फूलों की खेती की और उसके साथ साथ करेले की भी खेती प्रारंभ की।
अब मंदेश को अच्छी कमाई होने लगी। सन 2006 में मंदेश को कृषि विकास केंद्र द्वारा आदर्श किसान के ग्रुप से गौरवान्वित किया गया। उसे पुरस्कार रूप में सोलार वाटर पंप मिल गया। अब मंदेश को फूलों की उत्पाद बढ़ने से होने वाले फायदे का ज्ञान मिल चुका था। उसने जरबेरा नामक विविध रंगी फूलों की मार्केट में अच्छी खासी डिमांड है, यह अनुभव किया था। इसीलिए उसने आधुनिक खेती तंत्र को अपनाकर शास्त्रीय तरीके से जरबेरा फूलों की खेती करना प्रारंभ किया। उसके लिए उसने पूरे खेत के ऊपर टेंट डालकर तीन वर्षों तक अच्छी खासी कमाई की। मंदेश के इस उपक्रम के लिए इंडिया द्वारा बेस्ट सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन का प्रतिष्ठित पिलुडी खंबाटा अवार्ड देकर गौरवान्वित किया गया। उस पुरस्कार के वितरण हेतु मुख्य अतिथि दूरदर्शन के डायरेक्टर थे। उन्होंने उसे मुंबई दूरदर्शन के प्रसारित कार्यक्रमों में सम्मिलित कर दिया। अब मंदेश का बेटा इंजीनियर बन गया है और उसके बेटी ने वाणिज्य शाखा से पदवी हासिल कर नौकरी ढूँढने के प्रयास में लगी है। अब मंदेश का घर अच्छा खासा बन गया था और आमदनी बढ़ने से गाँव में प्रतिष्ठा भी मिलने लगी। उसने अपने घर में आटा पीसने की चक्की लगवाकर उससे भी पैसे कमाना प्रारंभ किया। इन सब कामों में सुवर्णा का योगदान और मेहनत बहुत ही सराहनीय रही। मंदेश के बच्चों को भी अच्छी शिक्षा प्राप्त करने का मौका मिल गया। गाँव से थोड़ी दूरी पर मंदेश की जमीन थी, वहाँ वो जमीन उपजाऊ बनाने के लिए मंदेश ने कोशिशें जारी की। तब पता चला कि उस जमीन के नीचे महाकाय पत्थर है। फिर मंदेश ने वहाँ से पत्थर निकालने की खदान शुरू कर दी। खदान से निकले पत्थर बेचने से बहुत ज्यादा आमदनी होने लगी और आज तक मंदेश नाम से पुकारा जाने वाला अब मंदेश शेठ बन गया। फिर बारिश का मौसम आ गया और पत्थर की खदान का खड्डा पानी से लबालब भर गया तो मंदेश ने उसमें मत्स्य बीज डाल दिए। छह महीने में मत्स्य खेती से भी अच्छी आमदनी होने लगी। अब मंदेश और उसके परिवार को पैसे कमाने के लिए अपना खुद का पसीना बहाने की जरूरत ही नहीं है और नौकर चाकर और कॉन्ट्रैक्टर द्वारा सब काम करवाकर अच्छी खासी कमाई कर रहा है। मेहनत, लगन और स्वावलंबी होने का जो मंदेश के अंदर समुपदेशन के माध्यम से ठूस ठूस कर भरा गया, उसके ही करिश्मे से मंदेश का परिवार आज संपन्नता की शिखर पर पहुंच गया है। है ना दोस्तों, यह करिश्मा समुपदेशन का और जज्बा स्वयंपूर्णता का। यह उदाहरण हमें सीख देता है कि दृष्टिबाधित व्यक्ति अगर छोटे से देहात में भी रहता हो और अर्धशिक्षित भी हो तो वह भी अगर विकास की राह पर अग्रसर हो जाए तो उसकी तरक्की के लिए कई सारे नए रास्ते खुल जाते हैं।
जरूरी है कि उस व्यक्ति को सजगता के साथ और योग्य निरीक्षण कर अभ्यस्त होने के बाद ही नए मार्ग पर उन्नति करने के लिए आगे बढ़ना चाहिए। यही सफलता का मंत्र है। हेमंत ज पाटिल, मानद सचिव, National Association for the Blind, India.